Good morning dear students. How are you all? I hope you all are fit and fine. Okay. जैसा कि आप सब जानते हो एग्ज़ाम शुरू होने वाला है बहुत जल्दी और ये आखिरी लेसन है हम रिवाइज करेंगे ठीक है? आपको सभी लेसन अच्छे से पढ़ना है और सभी एक्सरसाइजेस लिखने के बाद सीखना भी है ठीक है? क्वेश्चन आंसर्स मैप्स अच्छे से करना है आपको, ठीक है? और अगर आपको लेसन की अंडरस्टैंडिंग ठीक से नहीं है तो आप एग्ज़ाम अच्छे से नहीं दे पाएँगे, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस लेसन के बीच में से भी दिया गया है, ठीक है? और एग्ज़ाम थोड़ा सा हार्ड होने वाला है तो आप अच्छे से पढ़ाई करें और तैयारी करें, ठीक है? आज रिवाइज करेंगे एम्परर अशोका लेसन नंबर 19 ठीक है? Now we will revise the lesson Emperor Ashoka. In this lesson we have learned that Emperor Ashoka was one of the greatest ruler of India. He ruled more than 2000 years ago. Emperor Ashoka जो थे बहुत ही महान राजा थे और वो लगभग 2000 साल पहले हमारे इंडिया में रूल करते थे ठीक है उनका जो कैपिटल था वो था पाटलिपुत्र उनकी राजधानी जहाँ पर वो खुद रहते थे ठीक है? और ये राजधानी पूरी तरह से बहुत ही ऊँचे दीवारों से प्रोटेक्टेड किया गया था, बना मतलब बहुत ही हाई वॉल था उनके एम्पायर के सभी दिशाओं में, ठीक है? So it was surrounded by a high wall. This was built to keep the enemies away. The royal palace was at the center of the city. The city had houses, temples, shops, market places and parks. उनकी जो राजधानी था पाटलिपुत्र में तो उनके राजधानी मतलब जहाँ पे वो रहते थे, उनके पूरे एरिया के बाउंड्री पर बहुत ही ऊँची दीवार खड़ी कर दी गई थी, ताकि दुश्मन जल्दी से अंदर ना आ पाए और आक्रमण ना कर पाए, ठीक है, अटैक नहीं कर पाए। तो वो सेफ़ रह सकते, उनके जो लोग थे वो भी सेफ़ रह सके, इसलिए। उनकी सिटी के अंदर बहुत सारे घड़े थे, लोग रहते थे, मंदिरें थी, ठीक है, शॉप्स थे, मार्केट प्लेसेस एंड पार्क्स सभी थे लोगों के लिए। कलिंगा वार, कलिंगा एक जगह का नाम है, ठीक है, आप जानते हो वो जगह कौन सा है जिसे कलिंगा कहते थे? हाँ, वर्तमान में वो उड़ीसा है, ठीक है, तो पहले उसे कलिंगा नाम से जाना जाता था। तो अशोका इंडिया के बहुत बड़े हिस्से को रूल करते थे, लेकिन वो चाहते थे कि उड़ीसा में भी वो अपना राज्य स्थापित करे, तो उसे जीतने के लिए उन्होंने युद्ध लड़ी, ठीक है, युद्ध किया तो Kalinga was one region that was not under his rule. To bring Kalinga under his empire, Ashoka fought a war. This war is known as the Kalinga War. Many people died in this war. Thousands were injured. Ashoka was sad to see this. He decided not to fight any more wars. तो उन्होंने बहुत बड़ी राज्य <clears throat> जो रूल करते थे, वो चाहते थे कि कलिंगा जो था, उड़ीसा, वो भी अपने राज्य के अंदर आ जाए और वो उसे भी रूल करे, जिसके लिए उन्होंने एक युद्ध लड़ी। युद्ध युद्ध में बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारे लोग घायल हुए और जिससे एम्परर अशोका बहुत दुखी हुए और उन्होंने ये मतलब तय किया कि फिर कभी नहीं युद्ध लड़ेंगे, जिससे बहुत लोग मारे जाते हैं, इंजर्ड होते हैं, ठीक है, तो वो कभी युद्ध नहीं करेंगे, ऐसा उन्होंने तय किया। युद्ध के बाद लोगों की दुर्दशाएँ और जो लोग मरे गए उनकी दुख से वो ये सहन नहीं कर पाए और फिर उन्होंने तय किया कि वो लोगों की मदद करेंगे। फिर उन्होंने बहुत कुछ किया लोगों के लिए। हम्म अशोका ने उनके जो बहुत कुछ इम्पोर्टेंट टाइम्स थे, वो इम्पोर्टेंट टाइम उन्होंने लोगों के लिए बिताए। उन्होंने रास्ते बनाए, घर बनाए लोगों के लिए। हम्म रास्ते के नज़दीक में ट्रीज लगाए। हम्म फिर लोगों के लिए पानी के लिए समस्या दूर की, हॉस्पिटल्स बनाए लोगों के लिए, एनिमल्स के लिए। तो ये थी उनकी महान काम, बहुत अच्छे कर्म थे जो लोगों के लिए उन्होंने किया था, ठीक है। Ashoka and Buddhism. Ashoka became a follower of Gautam Buddha. The Buddha asked people to be kind to all living things. Ashoka also asked people to be kind to others, respect their elders, always speak the truth. Ashoka spent sent his children to far off places to spread the teaching of the Buddha. He also got his message carved on rocks and pillars. These were put up at different places in his empire. People could read and learn from them. Ashoka spread the message of peace. Ashoka ने कलिंगा वार के बाद बहुत मतलब पछताए और बहुत रोए, जिनके कारण उन्होंने तय किया था कि वो कभी युद्ध नहीं लड़ेंगे, लोगों की मदद करेंगे। फिर उन्होंने गौतम बुद्धा को अनुसरण किया। गौतम बुद्धा का जो टीचिंग था उनको बहुत ही अच्छा लगा। गौतम बुद्धा ने सिखाया कि सभी लिविंग थिंग्स जो है, जीवित प्राणियों को प्यार करे, ठीक है। तो अशोका ऑल्सो वो चाहते थे कि वो ये टीचिंग लोगों में फैलाए। फिर उन्होंने सबको यही सिखाया to be kind others, respect elders, जो बड़े हैं उनको सम्मान प्रदान करें, सभी को प्यार करें, हमेशा सच बोले, लोगों को मदद करें।
एम्पायर अशोका ने अपने बच्चों को भी बहुत दूर दूर भेज दिया ताकि वो गौतम बुद्धा के टीचिंग्स को हर जगह फैला सके। वो गौतम बुद्धा के जो मैसेज था उसमें क्या था? पीस था, शांति। अगर सब लोग एक साथ रहते हैं, एक दूसरे को प्यार करते हैं, सम्मान देते हैं और हमेशा सच बोलते हैं, अच्छे काम करते हैं, तो ये दुनिया शांतिपूर्ण हो जाएगी, सब अच्छे से रह पाएँगे। तो उन्होंने बहुत बड़े बड़े पिलर्स बनाए जिसमें वो टीचिंग्स, बुद्धा के टीचिंग्स लिखे थे ताकि वो लोग पढ़कर भी सीख सके, ठीक है। तो यही था अकबर के जीवनी जो उन्होंने लोगों के लिए किया, हम्म, अच्छे की मार्ग पर चलने के लिए लोगों को सहायता किया। डियर स्टूडेंट्स, इस लेसन में हमने सीखा कि Ashoka ruled over a large empire, Pataliputra was his capital, Ashoka fought the Kalinga war. After this he did not fight any other war. Then Ashoka helped his people in many ways. Ashoka followed the teaching of the Buddha. Ashoka spread the message of peace. अगर इसमें कुछ भी रह जाता है, आपको समझ में नहीं आया, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो, फ़ोन कर सकते हो, ठीक है।